Hello students, welcome to S W T B com classes. आशा करता हूँ आप लोग घर पे होंगे, सुरक्षित होंगे। आज का हमारा टॉपिक है income tax के कुछ ऐसे एम सी क्यूज़, कुछ ऐसे क्वेश्चंस जो एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट हैं और मैक्सिमम चांसेस हैं इनके पूछे जाने के। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर क्वेश्चंस की बात करें तो हमारा पहला क्वेश्चन आता है, income tax act was passed in the year dash. A 1934, B 1956, C 1961 and D 1972। The right answer is 1961। अब आपके मन में एक बात खटक रही होगी कि ये income tax क्या होता है। देखिए, income tax वह टैक्स होता है जो एक इंडिविजुअल और एंटाइटल यानी हकदार पे इम्पोज किया जाता है in the respect of the income और प्रॉफिट अर्नड बाय देम। अब दूसरा क्वेश्चन आता है कि income tax act came into force on dash. A first April 1935, B first April 1961, C first April 1962 and D first April 1956। The right answer is first April 1962। हाँ, उन्नीस सौ बासठ में फर्स्ट अप्रैल के दिन income tax एक्ट फोर्स में आया था। यहाँ फोर्स में आने का मतलब है लागू होना। हाँ, इसी दिन 1962 में income tax एक्ट लागू हुआ था। वहीं तीसरे क्वेश्चन की बात करें तो बताइए कि a person with the age of dash और more is considered as a super senior citizen as per income tax act. आपके ऑप्शन है ए 56, बी 60, सी 80 और डी 85। इसका राइट आंसर है सी 80। देखिए, जैसा कि आपको आपके स्क्रीन पर शो हो रहा होगा, एक इंडिविजुअल जो कि इंडिया का रेजिडेंस है, अगर उसकी उम्र 80 साल है और उससे ज़्यादा है तो वो income tax एक्ट के अकॉर्डिंग सुपर सीनियर सिटीज़न में आ जाता है और the annual income up to R S 5 lakh उसके लिए टैक्सेबल नहीं होती है। किसके लिए? सुपर सीनियर सिटीज़न के लिए। बढ़ते हैं अब अपने चौथे क्वेश्चन की तरफ। हमारा चौथा क्वेश्चन है, rebate of income tax is defined as per section dash. A eighty one A, B eighty seven A, C eighty one C and D eighty seven C. इसका राइट आंसर है बी एटी सेवन ए। अब आपके मन में आ रहा होगा कि ये रिबेट क्या होता है। देखिए, a sum of money that is given back to us because we have paid too much. मतलब कि जो टोटल अमाउंट ऑफ मनी जो कि हमको income tax वापस करती है क्योंकि हम ज़्यादा पे कर देते हैं, उसे रिबेट कहा जाता है। पांचवें क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं तो हमारा पांचवा क्वेश्चन है, section 29 of income tax deals with dash. A person, B S C, C previous year, D assessment year. तो इसका राइट आंसर है असेसमेंट ईयर। असेसमेंट ईयर का मतलब होता है निर्धारण वर्ष।
वहीं हमारा छठा क्वेश्चन आता है कि educational cess is charge at the rate of dash, यानी शिक्षा उपकार किस रेट पे चार्ज किया जाता है? दो परसेंट, एक परसेंट, तीन परसेंट और पाँच परसेंट। इसका राइट आंसर है सी थ्री परसेंट। अब हमारा सातवां क्वेश्चन आता है कि C B D T is controlled by A central government, B state government, C both A and B, D none of these. तो इसका आंसर है सेंट्रल गवर्नमेंट। अब आपके मन में एक क्वेश्चन आ रहा होगा कि ये सी बी डी टी क्या होता है। देखिए, जैसा कि आपको स्क्रीन पर शो हो रहा होगा, सी बी डी टी का फुल फॉर्म होता है central board of direct taxes. Basically ये एक रेवेन्यू डिपार्टमेंट है in the ministry of finance और C B D T inputs provide करवाता है for policy and planning of direct taxes in India. बढ़ते हैं अपने आठवें क्वेश्चन की तरफ। तो हमारा आठवां क्वेश्चन है, a company has dash type of residential status, A two, B three, C one, D four. तो हमारा राइट आंसर है टू। देखिए, residential status of a company ये सेक्शन सिक्स थ्री के अंदर आता है। इसमें यह लिखा हुआ है कि एक इंडियन कंपनी हमेशा रेजिडेंस इंडियन की ही रहती है। Even if an Indian company is controlled from a place located outside in India, मतलब कि अगर वह इंडियन कंपनी कहीं बाहर से कंट्रोल हो रही है, मान लीजिए पेरिस से, लंदन से, एटसेट्रा कहीं से भी, फिर भी वह इंडियन रेजिडेंस ही रहेगी, इंडिया की कंपनी ही रहेगी। अब हमारा नाइन्थ क्वेश्चन आता है, bonus paid by the employer to the employee is dash, A fully taxable, B partly taxable, C fully exempted, D none of these. इसका आंसर है ए फुल्ली टैक्सेबल। इसका मतलब है कि जो बोनस एम्प्लॉयर एम्प्लॉय को पे करेगा वो फुल्ली टैक्सेबल होगा, यानी पूरे बोनस पे टैक्स लगेगा। अगर दसवें क्वेश्चन की बात करें तो rule dash explain the taxation of H R A. Option है A two, B two A, C two A A and D two A B. इसका राइट आंसर है टू ए। अब आपके मन में एक क्वेश्चन खटक रहा होगा कि ये एच आर ए क्या होता है। देखिए, जैसे आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, एच आर ए का फुल फॉर्म होता है हाउस रेंट अलाउंस। इसका मतलब होता है कि सैलरी का वह पार्ट, वह कंपोनेंट जो रेंट पेमेंट के लिए हो, और it is allowed as deduction from the taxable salary under section ten to thirteen A. बढ़ते हैं हमारे इलेवेंथ क्वेश्चन की तरफ। तो हमारा इलेवेंथ क्वेश्चन पूछता है कि the income tax act 1961 broadly covers, मतलब कि income tax एक्ट 1961 क्या क्या कवर करता है। ऑप्शन है basic charging income, B rebates and reliefs, C income tax exempted from income, D all of the above. तो इसका राइट आंसर है ऑल ऑफ the above, क्योंकि income tax एक्ट 1961 सभी चीज़ों को कवर करता है, चाहे वह बेसिक चार्जिंग इनकम हो, रिबेट्स एंड रिलीफ्स हो या income tax exempted from income हो।
अगर बारहवें क्वेश्चन की बात करें तो the payment of gratuity act came into force in dash A 1973, B 1980, C 1991 and D 1972। The right answer is 1972। अब आपके मन में क्वेश्चन आ रहा होगा कि ग्रेजुएटी एक्ट क्या है। देखिए, यह एक एक्ट है to provide a scheme of payment of gratuity to employees जो एंगेज्ड हैं फैक्ट्रीज में, माइंस में, ऑयल फील्ड्स में, पोर्ट्स में, एटसेट्रा एटसेट्रा। यहाँ ग्रेजुएटी का मतलब है उपहार और गिफ्ट। अब हमारा तेरहवां क्वेश्चन आता है कि डिडक्शन फ्रॉम एनुअल वैल्यू यानी वार्षिक मूल्य is as per section dash A 22, B 24, C 26 and D 24 A. का राइट आंसर है बी 24। चौदहवें क्वेश्चन की बात करें तो हमारा चौदहवां क्वेश्चन पूछता है as per section 231 the following is not included in the definition of a person. आपके ऑप्शन है A an individual, B a Hindu undivided family, C a company and D a minor. The right answer is D a minor. देखिए, सेक्शन 231 पर्सन्स की डेफिनेशन में इन सब चीज़ों को इंक्लूड करता है। वह है एक इंडिविजुअल, एक कंपनी, एक firm, Hindu undivided family, association of persons, local authority and so on. इसलिए हमारा आंसर अ माइनर होगा। अब आता है पंद्रहवां और हमारा आखिरी question, income from illegal business is dash. A partly taxable, B taxable, C exempted, D none of these. इसका राइट आंसर होगा टैक्सेबल। इसका मतलब है कि इलीगल बिजनेस से कमाया हुआ इनकम भी टैक्सेबल होता है। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो, हेल्पफुल लगा हो, तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना इसको ना भूलें। Thanks for watching.